मैं इस कविता को आपके साथ जोड़ना चाहता हूं कि हरे घासरी रोटी जद बन बिलावड़ो ले भाग्यो, नानो सो अमरो चीख पड़्यो, राणा रो सोयो दुख जाग्यो, हरे घासरी रोटी। आप एक सीन देखो, महाराणा प्रताप, उनके बेटे अमर सिंह, अकबर। आदमी टूटता कब है? आप अपने पिता को, अपने पिता की जगह आप समझे कि महाराणा प्रताप की आप पिता खड़े हैं, आप उस अमर सिंह की जगह खड़े हैं और सामने NEET और JEE उस अकबर की तरफ के लिए खड़ी है और उसमें एक पीथल नाम के व्यक्ति हैं जो महाराणा को जगाते हैं। वो आपके सामने खड़ा, माफी चाहता हूं मेरी औकात नहीं तुलना करूं, आपके सामने खड़ा पीथल है जो आपको जगाएगा, जो आपके पिता को राणा से महाराणा बनाएगा। राणा की कहानी पे आता हूं दोस्तों। मेवाड़ चित्तौड़ के राजा मेरे महाराणा अकबर का ऑफर था, गुलामी स्वीकार करें या राज छोड़ें। नो डाउट उसके पास सेना ज्यादा थी, कोई फर्क नहीं पड़ता। कदे कदे गादड़ा स्यों सिंह हार जावे, कदे कदे गादड़ा स्यों सिंह हार जावे, समय को भरोसो को नी कद पलटी मार जावे। आज समय राणा का है। हम इतने सक्षम हैं, इस भारत के उनके लाडले सक्षम हैं कि अपने पूर्वज की आज मना रहे हैं जन्मतिथि। हम योग्य हैं, हम इतने काबिल हैं, उस धरती में खुली सांस ले रहे हैं कि हमारे उन पूर्वजों को याद कर पा रहे हैं हम जो लड़े हमारे लिए। अब मैं मेरी बात को शुरू करूं। अमर सिंह बेटे हैं राणा के, जो सोने चांदी के चम्मच में पैदा हुए, मखमल के बिस्तरों में सोए। उनको सोचो जंगल में जाना पड़ रहा है और वहां भी रोटी नसीब नहीं है। घास फूस की रोटी जो बनती है वो राणा को अकबर कहता है कि राजपाट छोड़ दे, बंदा छोड़ता बड़े प्यार से। लेकिन उनके बेटे अमर सिंह जब जंगल में घास फूस की रोटी बनाते हैं राणा, और वो वन का बिलाव जो होता है, जंगली जानवर है, उसके मुंह से छीन लेता है, तो अमर सिंह रोता है। बस इस कविता में यही चीज मैं जोड़ता हूं आपसे। जो राणा महल छोड़ने के बाद चेहरे पे उसके कोई शिकन नहीं है, कहना बहुत आसान है। कई बार देखता हूं कुछ बच्चे घर से आते हैं, सामान्य से घर होता होगा, या हॉस्टल की लाइफ का कहते हैं नहीं नहीं ये मेरी लायक नहीं है यार, महाराणा प्रताप तो पता क्या क्या किया था, तो बेटा समय के साथ तू किसी लायक नहीं रहेगा। बंदा सब कुछ छोड़ देता है, चेहरे पे कोई शिकन नहीं है। ये आपके पिता हैं जो आपके लिए खेत में काम कर रहे हैं, दुकान पे काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, फौज में कैसे देश की सुरक्षा कर रहे हैं, वो बिल्कुल थकते नहीं है। लेकिन जब उसी राणा के बेटे की रोटी एक बन का बिलाव ले लेता है तो राणा टूटता है। तो सोच के देखो, पिता संघर्ष से नहीं टूटता है, पिता अपनी औलाद के आंसू टूट जाता है। इसलिए मेरी पहली निवेदन है, अपने आंखों में कभी आंसू मत लेके आना, नहीं वो टूट जाएंगे यार जिन्होंने पैदा किया आपको। प्लीज आप उनको नहीं तोड़े भाई यार।
बस यही कविता है। उसके बाद क्या है मोटिवेशन? राणा एक पत्र लिखते अकबर को, ठीक है भाई मैं तेरी गुलामी स्वीकार कर लेता हूं। अब अकबर के दरबार में बीकानेर के पीथल जी नाम के राजपूत थे जो मूछ रखते थे। अकबर कहता भाई मूछ क्यों रखता है? पीथल जी कहते जिस दिन वो एक शेर, मेरा राणा जब तक तेरी गुलामी स्वीकार नहीं करेगा मूछ ऊपर रहेंगी, और किस दुर्भाग्यवश यदि राणा ने मूछ तेरी गुलामी स्वीकार कर ली तो भाई फिर काहे के मूछ काहे के राजा। तो जैसे ही राणा का पत्र अकबर के पास जाता है, राणा का पत्र अकबर के पास जाता है, अकबर पीथल जी को बेइज्जती करने बुलाते, देखिए रहा जिसको शेर कह रहा था ना, ये शेर का पत्र आ गया गुलामी का। पीथल कहता नहीं रुको एक बार, ऐसा हो नहीं सकता। एक पीथल जी पत्र लिखते हैं फिर राणा को, पीथल जी राणा को पत्र लिखते हैं, वो पत्र राणा को झंझोड़ता अंदर से। मैं कहता हूं पीथल ना होते तो राणा महाराणा नहीं होते। पीथल का पत्र पढ़ के राणा के फिर से अंदर से वो जमीर जो बेटे के मोह में थोड़ा सा सुस्त हो गया था वो फिर जागता है, और फिर वापस एक पत्र लिखते हैं राणा अकबर को, और वो पत्र राणा को महाराणा बना देता है, और आज हम सब लोग उसको गा रहे हैं। तो मेरे साथ होले एक पिता, मैं फिर से कहता हूं नालायको, आप में से बहुत से छोरे ऐसे होंगे जिसके पिता की इनकम महीने में तीस चालीस हजार से कम है, जिसकी तनख्वाह महीने की पचास हजार से कम है, वो आपको पढ़ाने भेजते हैं। दावा है मेरा, गांव के कई लोग, विशेष बेटियों के मामले में कई लोग कमेंट पास करते होंगे, छोरी पे पढ़ाई में पैसा खर्च करो, इससे अच्छा तो शादी कर दो इसकी, ताकि आपकी जिम्मेदारी पूरी हो। ये आप सब जानते गांव में हम लोग। फिर भी वो पिता लड़ता गांव से, संघर्ष करता है। वो महावीर फोगाट पूरे गांव से लड़ता है कि नहीं मेरी छोरियां छोरों से कम नहीं है, उसी की देन है कि वो छोरियां आज अंतर्राष्ट्रीय बन गई। केवल महावीर फोगाट जैसे पिता होने चाहिए, आपको गीता बबीता की तरह होना चाहिए। कि हरे घासरी रोटी जद बन बिलावड़ो ले भाग्यो, नानो सो अमरो चीख पड़्यो, राणा रो सोयो दुख जाग्यो, हरे घासरी रोटी। रोटी छीनता बिलाव तो राणा का दुख जागता है। मैं फिर से कहता हूं, वो बंदा नहीं टूटा सुविधाओं के कारण है, वो बंदा टूट गया बच्चे की आंख के आंसू के कारण है। अरे यारो, छोटी मोटी कभी असफलता मिल भी जाए, कोई टेस्ट में नंबर कम भी आ जाए, किसी प्रतियोगी परीक्षा में सेलेक्ट ना भी हो, तो माँ बाप के सामने प्लीज मुंह लटका के मत जाना, उनको जाके अपनी समस्या बता देना। एक बात गुरु मंत्र ले लो, माँ बाप के सामने कभी झूठ मत बोलना, कितनी बड़ी गलती करके आ जाना, वो आपको माफ कर देंगे। पिता तब दुखी होता है जब औलाद गलती करती है और स्वीकार नहीं करती है, और मोहल्ले के लोग कहते थे औलाद नालायक है, तब वो आदमी अंदर बैठ के रोता है, उस धरती पे उसका कोई नहीं होता है, उससे गरीब कोई बाप नहीं होता। तो प्लीज अपने बाप को गरीब कोई मत बना देना। हरे घासरी रोटी जद बन बिलावड़ो ले भाग्यो, नानो सो अमरो चीख पड़ो, राणा रो सोयो दुख जाग्यो, हरे घासरी रोटी। क्या कहते राणा? हूँ लड़ो घणो, हूँ सयो घणो, हूँ लड़ो घणो, हूँ सयो घणो, मेवाड़ी मान बचावण ने। जैसे कई बार तुम कुछ गलती करते हो, तुम्हारे कुछ लोग पिता को बोलते हैं छोरा ठीक नहीं है, तो पिता कहता है यार मेरी कहां कमी रहेगी, मैंने इनके लिए क्या नहीं किया, रात को काम किया, और टाइम किया, खेत में काम किया, देश की सुरक्षा के लिए मैं रात माइनस तीस डिग्री बैठा रहा सियाचिन पे, मैं दिन भर दुकान में मैंने। पिता क्या है जो दोपहर का टिफिन का खाना इसलिए ठंडा, दोपहर का ठंडा टिफिन का खाना इसलिए खाता है कि उसका परिवार गर्म खाना खा सके। ये पिता होता है, वो चाहे राणा हो चाहे आपके पिता हो। हरे घासरी रोटी जद बन बिलावड़ो ले भाग्यो, नानो सो अमर्यो चीख पड़ो, राणा रो सोयो दुख जाग्यो, हरे घासरी रोटी। हूँ लड़ो घणो हूँ सयो घणो, मेवाड़ी मान बचावण ने, मैं पाछ नहीं राखी रण में, बैरा रो खून बहावण ने। जद याद करूं हल्दी घाटी, जद याद करूं हल्दी घाटी, नैना में रक्त उतर आवे, सुख दुख रो साथी चेतकड़ो, सूती सी हुक जगा जावे। हूँ लड़ो घणो हूँ सयो घणो, मेवाड़ी मान बचावण ने, मैं पाछ नहीं राखी रण में, बैरा रो खून बहावण ने। जद याद करूं हल्दी घाटी, हूँ लड़ो घणो हूँ। अपने पिता को महसूस करें जो आपके लिए स्ट्रगल करते हैं, वो भैया चाहे चाय की दुकान चलाते हो चाहे शोरूम चलाते हो, उनको सुबह शाम तक काम करना होता है, उनके लिए कोई खुशियां नहीं परिवार से बड़ी। हूँ लड़ो घणो हूँ सयो घणो, मेवाड़ी मान बचावण ने, मैं पाछ नहीं राखी रण में, बैरा रो खून बहावण ने। जद याद करूं हल्दी घाटी, नैना में रक्त उतर आवे, सुख दुख रो साथी चेतकड़ो, सूती सी हुक जगा जावे। जद आज बिलख तो देखूं, जद आज बिलख तो देखूं, जद राज कंवर ने रोटी ने, जद आज बिलख तो देखूं, जद राज कंवर ने रोटी ने, भूलूं हिंदू धर्म ने, भूलूं हिंदवाणी चोटी ने। वो कहता है भूल लो मैं क्षत्रिय हूं, मैं मैं भूल जाता हूं हिंदुस्तान का सूर हूं, मैं मैं उस मुगल की गुलामी करने को तैयार हूं। किसके कारण है? बेटे के कारण है, बेटे की आंसू कारण। बस ये कविता मैं क्यों इसलिए गाता हूं कि अपने पेरेंट्स को उन नालायकों के सामने झुका मत देना जो उन पे कमेंट्स करते हैं कि तेरी औलाद, औलाद लायक नहीं है, क्यों उन पे इन्वेस्ट कर रहे हो। वो व्यक्ति सबसे लड़ सकता है, गांव से, मोहल्ले से, समाज से, वो नहीं लड़ पाएगा दोस्तों आपसे। हूँ लड्यो घणो हूँ सह्यो घणो, मेवाड़ी मान बचावण ने, मैं पाछ नहीं राखी रण में, बैरा रो खून बहावण ने। जद आज बिलख तो देखूं हूं, जद राज कंवर ने रोटी ने, भूलूं हूं छत्र धर्म ने, भूलूं हिंदवाणी चोटी ने। आ सोच हुई, आ सोच हुई दो टूक तड़क, आ सोच हुई दो टूक तड़क, राणारी भीम बजर छाती। यहां टूटता पिता। आ सोच हुई दो टूक तड़क, राणारी भीम बजर छाती, आख्या में आंसू भर बोलो, हूं लिखस्यूं अकबर ने पाती। अब वो कहता टूट जाता हूं भाई, अब मैं अकबर को पत्र लिखता हूं। सोचो यार क्या बीतती उस पिता पे जो अपनी हर परिस्थिति में आपके साथ खड़ा है। आ सोच हुई दो टूक तड़क, राणारी भीम बजर छाती, आख्या में आंसू भर बोलो, हूं लिखस्यूं अकबर ने पाती। पत्र लिखा राणा ने फिर अकबर को। जद राणा रा, जद राणा रो संदेश गयो, अकबर रो सपनो सो साचो। जैसे पत्र गया राणा का, अकबर का सपना एक ही था, तो भारत का बादशाह बन जाऊं। यदि अकबर राणा गुलामी स्वीकार कर लें तो बादशाह हूं भारत का मैं। पर उस शेर ने स्वीकार की नहीं और भारत का बादशाह बनने का सपना पूरा होने दिया कभी। राणा रा, जद राणा रो संदेश गयो, अकबर रो सपनो सो साचो, पर नैण करया विश्वास नहीं, जद बांच बांच ने फिर बांचो। जैसे ही राणा का पत्र अकबर के पास गया, यकीन नहीं हुआ बंदे को। कैसे? एक किस्सा और भी इस देश में हुआ ऐसा, ध्यान होगा। मेरे उस आजाद चंद्रशेखर को जब उस बगीचे में पेड़ के पास गोली मारी गोरू ने, और गोली मारने के दो घंटे बाद दूसरे कुत्तों की हिम्मत नहीं हुई उस शेर को जाके चेक कर ले। ताली बजाए मेरे शेखर के लिए।
पता होगा इस चीज का आपको। लाश, वो लाश बन चुका था मेरा, वो, वो मेरा अपना गार्जियन, मेरा वंशज, जिसके कारण मैं खुली हवा में सांस लेता हूं। साढ़े उन पम्बियों की हिम्मत नहीं हुई कि जाके शेर को, मरे हुए शेर को भी देखने में कुत्तों की हिम्मत नहीं होती है। कुछ देर बाद जाके देखा कि हाँ सांस है कि नहीं है। सेम बात अकबर के साथ हुई। राणा, राणा रा जद राणा रो संदेश गयो, अकबर रो सपनो सो साचो, पर नैण करया विश्वास नहीं, जद बांच बांच ने फिर बांचो। फिर पढ़ा पत्र को, राणा के राज दरबार की मोहर का पत्र था। बस अकबर तो इंतजार कर रहा था कब ये पत्र आए और कब बुलाएं पीथल जी को और बेइज्जती करें, क्योंकि पत्थर पीथल जी मूछ रखते थे। जब बस दूत इशारा पा भाग्या, ध्यान चाहूं रे, अक-, राणा का पत्र जैसे अकबर के पास गया, दो बार पढ़ा और कंफर्म हो गया कि राणा का पत्र है, उसको थोड़ी सी हैकड़ी आई और पीथल जी को बुलाया गया। किस लिए? उनकी बेइज्जती करने के लिए। मैं और मेरी पूरी टीम और तेरे खून के रिश्ते के लोग 17 तारीख की शाम का वेट इसलिए कर रहे हैं कि तेरा स्कोर कट ऑफ को पार कर जाए। पर याद रखना, कुछ ऐसे लोग भी हैं वो 17 की शाम का वेट इसलिए कर रहे हैं कि तेरा स्कोर सिलेक्शन को पार नहीं करे। वो लोग तेरे पिता को शाम को बुला नहीं ले कहीं क्या हुआ, रिजल्ट आए। मैं दावे से कहता हूं सिलेक्शन होगा, निश्चित होगा, तो गांव के शायद 2 लोग मिठाई लेके आएंगे, और नहीं होगा तो नालायकों दुनिया बहुत गंदी है, 4 लोग पूछने आएंगे क्या हुआ छोरे का। मत दिखाओ जख्म दिल के दुनिया को, मत दिखाओ जख्म दिल, दिल के दुनिया को। हर आदमी हथेली पे नमक लिए घूमता है। दोस्तों मजबूत रहो अपने आप में। 45 दिन है, अरे छोरे छोरियों 45 दिन है, 450 घंटे पढ़ लो, वो तेरा पिता राणा महाराणा बन जाएगा। फिर किसी अकबर की औकात नहीं कि मेरे राणा कुछ कह दे। फिर कोई अमर सिंह नहीं हारेगा, फिर कोई अमर सिंह नहीं रोएगा, फिर ऐसी कोई कहानी इस धरती पे नहीं बनेगी। जद राणा रो संदेश गयो, अकबर रो सपनो सो साचो, पर नैण करया विश्वास नहीं, जद बांच बांच ने फिर बांचो। बस दूत इशारा पा भाग्या। यहां बेइज्जती हो रही है। अब यहां देखना, ये इंसल्ट है। लोग कहते हैं सफल होने के लिए ये चाहिए वो चाहिए, इंटेलिजेंसी। मैं कहता हूं सफल होने की पहली शर्त है कभी ना कभी आदमी की बेइज्जती होना बहुत जरूरी है।
आदमी प्यार को भूल जाता है, बेइज्जती कभी नहीं भूलता है। बेइज्जती आपको तोड़ती भी है, पर बेइज्जती आपको काम करने के लिए प्रेरित भी करती है। मुझे 27 साल में छियानवे से लेकर आज तक 4 से 5 बार ऐसा सामना करना पड़ा बेइज्जतियों का कि अब श्रवण चौधरी तेरा क्या होगा। जब जब ऐसा कहा तब तब CLC बहुत आगे बढ़ी। बस दूत इशारा पा भाग्या, पीथल ने तुरंत बुलावण ने। दूत चले गए पीथल बुलाने के लिए। बस दूत इशारा पा भाग्या, पीथल ने तुरंत बुलावण ने। किरणारो पीथल आपू गयो, अकबर रो भरम मिटावण ने। बुलाया गया पीथल जी को, पीथल जी आए। बस दूत इशारा पा भाग्या, पीथल ने तुरंत बुलावण ने। किरणारो पीथल आपू गयो, अकबर रो भरम मिटावण ने। उसके बाद जो अकबर ने कहा पीथल से, अब सुन लो, यदि आप ये चाहते हो अपने पिता को सुनाना तो मजे करो 45 दिन, घूमो इस सड़कों पे। 18 जुलाई को इस शहर में तुम्हारा कोई नहीं होगा। मुझे पता वो आप यहां बैठे भी नहीं हो, कोई आपका ऐसा दोस्त भी हो तो उसको बोलना कि कर क्या रहा है। मुझे पता आप यहां बैठे हो तो आप उनमें से नहीं हो। शायद इससे बड़ी इंसल्ट नहीं हो सकती पीथल की। बस दूत इशारा पा भाग्या, पीथल ने तुरंत बुलावण ने। किरणारो पीथल आपू क्यों अकबर रो भरम मिटावण ने। फिर अकबर ने कहा, मैं बांध लियो है पीथल सुन। कि पीथल ने कहा था ना, अकबर ने कहा पीथल मूछ कटवा। पीथल ने कहा ना, जब तक राणा आजाद है तब तक मूछ नहीं जाएगी। तो अकबर ने कहा अब क्या होगा, आ गया राणा पत्र भी आ गया, आजा। एक ड्रॉप लिया, सिलेक्शन नहीं हुआ, मोहल्ले में कहा बीएससी करा दे। पिता को विश्वास था अपने खून पे, नहीं एक मौका और दूंगा, सेकंड मौका दिया। सेकंड मौके के बाद सिलेक्शन नहीं होता तो वो जवाब क्या देगा बाप गांव में? गुनाह कर दिया क्या उसने आप पे विश्वास करके? गलती कर दी क्या आप पे विश्वास करके? आपसे सस्ते कपड़े पहन के आपको महंगे कपड़े देते हैं, गलती कर दी क्या उन्होंने? बाप होना गुनाह है क्या? मैं बांध लियो है पीथल सुन, मैं बांध लियो है पीथल सुन, पिंजड़ा में जंगली शेर पकड़। शेर तो भाई जंगल का ही होता है, सर्कस में काहे के शेर।
मैं बांध लियो है पीथल सुन, पिंजड़ा में जंगली शेर पकड़, ओ देख हाथ को कागज है, अब देखा फिर सी किया अकड़। ये ले, ये कागज रहा, अब, अब बता। मैं फिर से कहता हूं एक बार, ये अपने पिता अपने गांव के उन नालायकों महसूस करो जो तैयार हैं कि कब तू असफल हो और कब वो तेरे पिता से कहें मैं बांध लियो है पीतल सुन, पिंजरा में जंगली शेर पकड़, और देख हाथ रो कागज है, तू देखा फिर सी कहीं आकड़। बस दूत इशारा पा भाग्या, पीथल ने तुरंत बुलावण ने, किरणा को पीथल आपू गयो, अकबर रो भरम मिटावण ने। फिर क्या कहा अकबर ने पीथल से? मैं बांध लियो है पीथल सुन। मेरी टीम से एक बात करना चाहूंगा दोस्तों, हम शायद इस प्रोफेशन में जो पैसा कमा रहे हैं आप और मैं, हम 12 से 15 घंटे यहां तपते हैं बच्चों के साथ। हम किस और कोई प्रोफेशन करते तो शायद हो सकता है इससे अधिक पैसा कमा सकते थे, लेकिन जो खुशी इस प्रोफेशन में है, शिक्षक होने का धर्म जो है, उससे बड़ा कोई खुशी नहीं है, कोई धर्म नहीं है। इसलिए अब हम इस धर्म को और निभाएं ईमानदारी से। और ये मेरा फक्र है कि मेरी CLC का हर शिक्षक बंधु कोरोना के बाद हर आदमी जो जीता बच्चे के लिए है, जिसे काम किया CLC के लिए, एक बार तालियां मेरी इस टीम के लिए जो जीती आपके लिए है। मैं बांध लियो है पीथल सुन, पिंजड़ा में जंगली शेर पकड़। कहा शेर ही देखो, शेर तो शेर होता है ना। मैं बांध लियो है पीथल सुन, पिंजड़ा में जंगली शेर पकड़, ओ देख हाथ रो कागज है, अब देखा फिर सी किया अकड़। अब पता तेरी हकड़ी कहां है। और अगली लाइन जो अकबर ने कही, मैं वहां होता तो साले के थप्पड़ मारता उसके। मैं हूं आज बादशाह धरती को। जिंदगी में आप क्या कमाते हो क्या नहीं मुझे नहीं पता, जिंदगी में इतना जरूर कमा लेना कि आपके परिवार के लोग गांव में कह सकें कि हम उसके ताऊ हैं, चाचा हैं, पिता हैं, भाई हैं, बस सब कुछ है। हूं आज बादशाह धरती रो, मेवाड़ी पाग पघा में है, अब और कठे अब और बता, रजपूती खून रगा में है। कि जो राज करते हो राजपूत कहते हैं, राजपूत कोई कास्ट नहीं है, जो राज करते हो राजपूत है। हूं आज बादशाह धरती रो, मेवाड़ी पाग पघा में है, अब बोल बता मन और कठे, रजपूती खून रगा में है। ये घटना तेरे घर पे कहीं घटने जाए, एक ड्रॉप लेने के बाद लोग ये ना पूछने सिलेक्शन ना हो तो अब के कर को घणाई पैसा खराब कर दिया, मैं पहले क्यों नहीं नालायक ने बीएससी करा दो।
तो पिता ना बोल पाता है, ना हंस पाता है, और ना उन आंखों, उन आंसुओं को आंख से बाहर निकाल सकता है। पर एक लास्ट सुन लेना रहे, जिंदगी में कोई गलती हो जाए भगवान और मां बाप के सामने स्वीकार कर लो, कोई बुराई नहीं है। भगवान मूर्ति है, सुनता नहीं है, पिता जीवित है, सुन लेगा। मार पिता एक ही मानता, दो नहीं है। मां बाप दो नहीं होते, एक ही होते हैं वो। उनके सामने स्वीकार लो, उनके पास प्लीज बहाने नहीं बनाएं, उसके पास आर्ग्यूमेंट्स नहीं करें। आप चपरासी बन जाओगे तो पिता के प्यार में कोई फर्क नहीं है, आप कलेक्टर बन जाओगे पिता के प्यार में कोई फर्क नहीं है। ये चपरासी कलेक्टर का जो प्यार का फर्क है ये तो दुनिया करती है, बाप नहीं करता है। हूं आज बादशाह धरती रो, मेवाड़ी पाग पगा में है, अब और बता मन और कठ है, रजपूती खून रगा में है। अब बता और कौन सा राजपूत है? पीथल जी नो डाउट जमीन खिसकनी थी, बट दुश्मन के सामने डरो मत। पीथल जी अकबर के सामने, जबकि वो तो अकबर की नौकरी कर रहे, भाई राज दरबार में काम करते थे। हर प्रश्न अकबर है और हर लड़का पीथल है, डरना नहीं है अकबर से, क्वेश्चन से डरना नहीं है, हौसला रखें, पेशेंस रखें, लड़ना उससे। जद पीथल कागज ले देखी, पीथल ने कहा मुझे पकड़ाओ कागज। जद पीथल कागज ले देखी, राणारी सागी सेनानी। पीथल ने पत्थर देखा तो राज दरबार की मोहर थी राणा की। जद पीथल कागज ले देखी, राणा री सागी सेनानी, नीचे स्यों धरती खिसक गई, आंख्या में भर आयो पानी। तुम्हारा NEET और IT का रिजल्ट नेगेटिव हो गया तो यह घटना तेरे घर घटेगी। जब पीथल कागज ले देखी राण, वो कागज तुम्हारी मार्कशीट होगा। जब पीथल कागज ले देखी राणा री सागी सेनानी, नीचे से धरती खिसक गई, आंखा में भर आयो पानी। जद पीथल कागज ले देखी राणा री सागी सेनानी, नीचे से धरती खिसक गई, आंखा में भर आयो पानी। पण फिर कहीं संभल के, जैसे संभले पीथल जी वैसे संभलना आपको एग्जाम में भी, हर पल संभलना है, थक के सोना है, नींद थक के आए, जिंदगी को बुझा के मत सो, इसको थका के सुलाओ, इस शरीर को बुझा के मत सुलाओ, थका के सुलाओ, आने वाला समय आपका होगा। इसी CLC का पढ़ा सुनील धनवंता यूपीएससी में पहली बार देता, अलाइड में आता है, फिर हिम्मत करता है, आईपीएस बन जाता है। आके मिला, बॉस आईपीएस बन गया। मैंने कहा मैं नहीं कहता आईपीएस बन गया खराब है, पर कलेक्टर बनता तो और ठीक रहता।
रिजल्ट आया दो दिन पहले, पहला फोन उसने डायल मुझे किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, बॉस आपका बेटा आईएएस बन गया आज। मजा आ गया दोस्तों सुन के। आज आपके बेटे की बाईसवीं रैंक, आज आपका बेटा आईएएस बन गया। आईपीएस के जॉब को सेकंड करके आईएएस बना है। ये दर्द है, ये सीएलसीएन है। इसलिए बड़े प्यार से कहते हैं जय जय CLC, जय जय CLC. जब पीथल कागज ले देखी राणारी सागी सेनानी, नीचे स्यों धरती खिसक गई, आंखा में भर आयो पानी। पण फेर कहीं तत्काल संभल, संभले पीथल जी, पण फेर कहीं तत्काल संभल, आ बात सपाई झूठी है। पीथल कुछ नहीं है, बकवास कर, हट। राणा कोई तेरे गुलामी स्वीकार नहीं करता, ऐसे कुछ आ गया होगा तो सपना रहे। जब फेर कहीं तत्काल संभल, आ बात सपाई झूठी है, राणारी आन सदा ऊंची, राणारी आन अटूटी है। पत्थर देखा, जब पीथल कागज ले देखी राणारी सागी सैनानी, नीचे स्यों धरती खिसक गई, आंखा में भर आयो पानी। पर फेर कहीं तत्काल संभल, आ बात सपाई झूठी है, राणारी आन सदा ऊंची, राणारी आन अटूटी है। जब रिजल्ट नेगेटिव होगा तो पिता क्या कहेंगे, कोई बात नहीं, मेरा बेटा IT NEET में नहीं गया होगा, मुझे विश्वास है एक दिन सफल होकर आएगा। ये विश्वास नहीं तोड़ना है, अपनों का विश्वास। मैं कुछ नहीं चाहता आपसे, मैं इतना चाहता हूं कि जो तुम पे विश्वास करते हैं वो कोई भी हो सकता है, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपका बॉस हो सकता है। रात को एक व्यक्ति बारह चालीस पे यार तुम्हें गेट पे खड़ा मिलता है तो कहीं ना कहीं कुछ प्यार तो आप करता है, जिसके पास चार सौ लोग काम करते हैं, वो अपने पांच लोग खड़े कर सकता हूं वहां, पांच लोग और अपॉइंट कर सकता हूं वहां मैं। डियर, पैंतालीस दिन चार सौ पचास घंटे वो तब हैं जब दस घंटे पढ़ोगे। अब दस घंटे कौन कौन पढ़ रहा है और पैंतालीस दिन रोज कौन पढ़े। और फिर भी आज ही कह दूं, फिर भी रिजल्ट यदि बाई चांस हम सिलेक्शन रेंज पार नहीं कर पाए तो अपने पेरेंट्स स्वीकारना, पापा मैंने पूरा प्रयास किया लास्ट में, फिर भी कुछ नंबर दूर रह गया, आप कहो तुम एक ट्राई फिर कर लूं, आप कहो बीएससी कर लूं, जो आप कहो करूंगा, मैंने विश्वास तोड़ा आपका, मैंने मेरा प्रयास किया, मैंने मेरा पूरा प्रयास किया। हो सकता कुछ लोग देश में मुझसे अधिक प्रयास कर गए होंगे, भाई कंपटीशन है ये। मैं ठीक दौड़ा, बीस लाख दौड़ रहे थे, शायद कुछ लोग मुझसे अधिक तेज दौड़ गए, शायद मुझे प्रैक्टिस की और जरूरत है, मुझे एक साल दौड़ने का और मौका दो। मैं दावे से कह सकता हूं पिता कर्जा ला के भी आपको मौका दे देगा। लोगों देखा मैंने यहां पर।
पण फेर कहीं तत्काल संभल, आ बात सपाई झूठी है, राणा री आन सदा ऊंची, राणा री आन अटूटी है। फिर पीथल अकबर के दरबार में थे, उनका कि जो हुक्म हो तो लिख भेजूं। यह कविता स्टार्ट यहां से होती है। जो हुक्म हो तो लिख भेजूं, राणा ने कागज रे खातिर। पीथल जी कहते हैं आपका हुक्म हो तो राणा से पूछ लो भाई ये पत्र क्या है। जो हुक्म हो तो लिख भेजूं, राणा ने कागज रे खातिर। अकबर हेकड़ी में कहता है तू पूछ भला ही पीथल तू, आ बात सही बोलो अकबर। जो हुक्म हो तो लिख भेजूं, राणा ने कागज रे खातिर। तो अकबर कहता पूछ ले क्या फर्क पड़ना है, लेटर तो आ गया। अब जो पीथल ने राणा से पूछा है इसके लिए एक घंटा आपका लिया मैंने, और वो जवाब जो आया है वो आपको देना सत्रह की शाम को। दोस्तों ढंग से बैठ जाओ, बस इस कविता का सार इतना ही है। अपने टूट बेटे को रोता हुआ देख के, वो मेरा हिंदू हिंदुस्तान का शेर, वो मेरा भारत की शान राणा, उस अकबर के सामने जो झुका नहीं, वो अपने बेटे के आंसू के सामने टूट के उस दुष्ट को पत्र लिख देता है कि मैं तेरी गुलामी स्वीकार कर लूंगा। यह पत्र जाता है अकबर के पास, पीथल जी को दिखाया जाता है। पीथल जी पूछते हैं लेटर से, वो क्या पूछते हैं सुनो। जो लोग आपके पेरेंट्स से पूछते होंगे, आज उनका बारी है, और दोस्तों सत्रह को आपकी बारी आएगी, अट्ठाईस को आपकी बारी आएगी। वो कहते हैं ना, हर वक्त का कोई बादशाह होता है, हर वक्त का कोई बादशाह होता है, और हर बादशाह का कोई वक्त होता है। अपनी मुट्ठियां बंद कर लो कि आने वाला वक्त हमारा है, हमारे परिवार का है, हमारी CLC का है, हम सीएलसीएंस का है। क्या कहते हैं पीथल जी, जो हुक्म हो तो लिख भेजूं, राणा ने कागज रे खातिर। अकबर कहते हैं जा पूछ भलाई पीथल तू, आप बात सही बोले अकबर। ये लाइन ना होती, ये पत्र ना होता, पीथल ना होते तो राणा महाराणा नहीं होते। यही मोटिवेशन है। अब वो पीथल का काम आपका बॉस आपके लिए कर रहा है। क्या कह रहा हूं मैं, क्या कहा पीथल ने? ये पीथल आपको पत्र लिख रहा है और सत्रह तारीख को मेरे राणा इसका जवाब तू दे देना मेरे को। मैं आज सुनी है, पीथल जी कहते हैं अकबर राणा से, मैं आज सुनी है सिंहड़ लो गादड़ ल्या सागे सोवेलो। मैं आज सुनी है सिंहड़ लो गादड़ ल्या सागे सोवेलो। मैं आज सुनी है सूरजड़ो बादल री ओट्या खोवेलो।
क्या कहते हैं पितल जी? मैं आज सुनी है सिंहड़ लो गादड़ सागे सोवलो। हमने सुना है कि एक शेर दोस्ती गादड़े से करेगा, एक शेर खाना साथ खाए गादड़े खाना खाएगा। मैं आज सुनी है सिंहड़ लो गादड़िया सागे सोवेलो, मैं आज सुनी है सूरजड़ो बादल री ओट्या खोवेलो। राणा क्या सुन रहा हूं मैं कि एक शेर सोए गिदड़ के साथ, एक शेर खाना खाए गिदड़ के साथ, और एक बादल का टुकड़ा ढकलेगा सूरज को। यह कहां तक सही है साहब? एक बादल के टुकड़े की औकात जो ढकले सूरज को, एक अकबर की औकात है जो ढकले राणा को। मेरे मैं आज सुनी है सिंहड़ लो गादड़ला सागे सोवलो, मैं आज सुनी है सूरजड़ो बादल री ओट्या खोवेलो। जैसे कई बार आपके घर में परिवार में कुछ लोग कहते पिता से कुछ नहीं होना इसका। जैसे ये पत्थर गया राणा के पास, वो कहते हैं दोस्तों शेर के कांटा भी लग जाए तो शेर ही होता है, वो कांटा लगने पे शेर पम्मी नहीं बनता है। राणा राणा था, ठीक है, बेटे के भावुकता में भावुक हो गए होंगे। आम के पेड़ के दोस्तों आम ही लगेंगे, झाड़ नहीं बन सकता कभी वो। आम का पेड़ जल सकता परिस्थितियों में, पर जिंदा जब तक रहेगा आम का पेड़ आम ही देगा। इसको बोलते हैं डीएनए। जैसा डीएनए व्यक्ति का होता है, अच्छे घरों के बच्चे, अच्छे संस्कारी माँ बाप के बच्चे कभी आवारा हो ही नहीं सकते, क्योंकि खून नहीं मिलता कभी। अच्छे माता माँ बाप ने पैदा किए तो राम पैदा होते हैं, वो राम रहीम ही पैदा होते हैं, वो अच्छे पैदा होते हैं। मैं आज सुनी है सिंहड़ लो गादड़िया सागे सोवलो, मैं आज सुनी है सूरजड़ो बादल री ओट्या खोवेलो। और ये पत्थर जो है भाई, बस ये मैं ये मानो आपको कह रहा हूं कि कुछ सुना मैं छोड़ो मैंने कि 720 CLC के बच्चों के नहीं आ सकते। क्यों भाई? अपने मां ने डब्बे का दूध पिलाएगा अपने को। आज हमने टीम को बैठाई इसीलिए है। यदि हारते हैं तो केवल श्रवण नहीं, टीम हारती है, श्रवण हारता है, आप हारते हैं। जीतते हो तो सबकी जीत है, मेरे के अलावा फिर जीत आप सबकी है। जीत में मेरा कोई रोल नहीं है, पर हार में मुझे भी साथ खड़ा होना पड़ेगा आपके। जीत आपके नाम, जीत मेरी टीम के नाम। दोस्तों मैं आज सुनी है सिंहड़ लो गादड़ जा सागे सोवेलो, मैं आज सुनी है सूरजड़ो बादल री ओट्या खोवेलो। जैसे पत्र मिला शेर खड़ा हुआ, पीथल रा आखर पड़ता ही, अब नींद नहीं आनी चाहिए रे, अगले 45 दिन सो गया तो ये लाइनें गूंजाना खोपड़े में कि एक पागल सामने खड़ा गा रहा है। पीथल रा आखर पड़ता ही, जब नींद आने लग जाए ना, ये दो लाइन याद करना मेरी। पीथल रा आखर पड़ता ही राणा री आंख्या लाल हुई। पीथल रा आखर पड़ता ही, मैं एक बात को आज कर रहा हूं डिस्क्लोज। कोरोना के अंदर मैंने मेरी बहुत सी फैकल्टीज को 10 साल तक पाला बेटे की तरह, मेरे स्टाफ को, जब उन्होंने मुझे धोखा दिया तब श्रवण ने खुद से कहा था कि इन सबको औकात दिखा के रहूंगा मैं। और मेरे वाहिगुरु का आशीर्वाद है कि वहां सब लोग बहुत पीछे हो गए, मेरे साथ जो खड़े हैं वो बहुत आगे उनसे। ये टीम CLC है, ये दर्द पड़ा था मैंने। पीथल रा आखर पड़ता ही राणा री आंख्या लाल हुई, धिक्कार मैंने मैं कायर हूं, नाहर री एक ललकार हुई। पीथल रा आखर पड़ता ही राणा री आंख्या लाल हुई, धिक्कार मैंने मैं कायर हूं, नाहर री एक ललकार हुई। वो फिर से खड़ा हुआ। पीथल रा आखर पड़ता ही राणा री आंख्या लाल हुई, धिक्कार मैंने मैं कायर हूं, नाहर री एक ललकार हुई। हूं भूख मरूं। ये रात को श्रवण क्यों जागता है? यहां है ये लाइन। रात को क्यों खड़ा 1 बजे? माफी चाहता हूं, अभी लड़ाई पैसे की तो नहीं है। ये गांव में अध्यापक का छोरा हूं, थर्ड ग्रेड के मास्टर का छोरा हूं, इतना पैसा मेरे पास है कि मैं इज्जत रोटी बिना काम के भी खा सकता हूं। मेरे बेटे योग्य हैं, वो कहीं नौकरी करें तो मेरा परिवार चल सकता है। लेकिन चैलेंजेस थे कुछ, कुछ उन्होंने चैलेंज दिए जिनका वजूद जिसके कारण था, उनका कि तेरा वजूद क्या है। जिस CLC मान लायक बनाया, उनका कि CLC तू कौन है, उन सबको बताएंगे CLC कौन है। CLC बताऊं क्या है? आज के 15 साल पहले, सुनो, आज के 15 साल पहले जो कोटा की कोचिंग वाले तुम गांव के छोरों का इंट्रेंस टेस्ट लेते थे, प्रवेश परीक्षा लेते थे, फीस की छूट की तो बात ही छोड़ो, प्रवेश परीक्षा होती थी फिर एडमिशन होता था, फीस तो 1 रुपया कम नहीं होती थी। ये इस आपके गार्जियन का पागलपन है कि प्रवेश परीक्षाओं को मैंने चेंज कर दी छात्रवृत्ति परीक्षाओं में। जो प्रवेश परीक्षा के लेते थे वो आज स्कॉलरशिप टेस्ट लेते हैं।
और जो कभी कोटा में कहते थे कि SIKAR में क्या है, उन सबको आपके इस बॉस ने CLC चौक पे लाके दुकानें खुलवा दी, देख लेना। पीथल रा आखर पड़ता ही राणा री आंख्या लाल हुई, धिक्कार मैंने मैं कायर हूं, नाहर री एक ललकार हुई। जो लाइन अगली जिसका जगता तुम्हारा बॉस तुम्हारे लिए, हूं भूख मरूं हूं प्यास मरूं, मेवाड़ धरा आजाद रहे। आप सोच के देखो, आज जो बच्चा पढ़ रहा CLC में, CLC ना हो, अपने दिल पे हाथ रख पूछना, पहली बार कह रहा हूं, जिस फीस में आपको मैं पढ़ा रहा हूं, यदि मैं ना हूं तो क्या वो लोग आपको पढ़ा रहे फीस के अंदर? इसलिए जग रहा हूं मैं। हूं भूख मरूं हूं प्यास मरूं, मेवाड़ धरा आजाद रहे, मैं घोर उजाड़ा में भटकूं, बट मन में मारी याद रहे। हूं भूख मरूं हूं प्यास मरूं, मेवाड़ धरा आजाद रहे, हूं घोर उजाड़ा में भटकूं, पण मन में मारी याद रहे। किसकी? राणा को मेवाड़ की थी। यहां दोस्तों CLC की है, यहां मां CLC के लिए काम किया जा रहा है। सुनील धनवंता आईएएस बन जाता है, उसको मुझे पहला फोन करने की कोई जरूरत नहीं है। आप सच्चे CLC बन के देख लेना, जिंदगी में सब कुछ आपके पास होगा इज्जत के साथ। पीथल रा आखर पड़ता ही राणा री आंख्या लाल हुई, धिक्कार मैंने मैं कायर हूं, ना हर री एक ललकार हुई। हूं भूख मरूं हूं प्यास मरूं, मेवाड़ धरा आजाद रहे। चाहे रात को जगना पड़े एक बजे, चाहे आपके लिए कुछ भी करना पड़े, चाहे गांव से आए किसान के छोरे को जो फीस उसे पढ़ाना पड़े, फिर से कहता हूं गार्जियन सुन लेना, कहां से आपका श्रवण ना हो तो जिस फीस में आपको CLC पढ़ा रही है, क्या वो लोग पढ़ा सकते हैं क्या? इसका उत्तर हां है तो सात और बड़े उसके, ताकि हजारों हजारों बच्चों को और हम पढ़ा सके यहां पर। हूं भूख मरूं हूं प्यास मरूं, मेवाड़ धरा आजाद रहे, हूं घोर उजाड़ा में भटकूं, पर मन में मारी याद रहे। ये कहने के बाद फिर अब लिखते हैं राणा पत्र वापस। क्या लिखा पीथल ने कि मैं आज सुनी है सिंहड़लो, गादड़ जा सागे सोवेलो, मैं आज सुनी है सूरजड़ो, बादल री ओटियां खोवेलो। पीथल जी कहा हमने सुना एक शेर सोएगा गिदड़ के साथ, एक बादल का टुकड़ा ढक लेगा सूरज को। वो जवाब आप जो प्रश्न आपके परिवार से लोग पूछते हैं उसका जवाब क्या देना है, साथ बोलो मेरे, मेरा वादा है मैं कभी SIKAR से इधर उधर बाहर हुआ तो अलग बात है, ये श्रवण का प्रोमिस है। SIKAR रहूंगा तो 95% रात को 12:40 पे गेट पे मिलूंगा। ये वादा आपके गार्जियन का आपके साथ है। बस हंसते हुए बाहर आया करो। फिर जो पत्थर लिखा राणा ने, जिससे राणा से महाराणा बने, ये 17 जुलाई और 28 अगस्त की शाम को हमें जवाब देना है कि नहीं जणी रे गादड़ी कोख असी, नहीं जणी रे गादड़ी कोख असी, जो सिहरी थापी झेलेली। नहीं जणी रे गादड़ी कोख असी, जो सिहरी थापी झेलेली, नहीं बण्यो रे बादली रो टुकड़ो, सूरज ने ओटा ले ले ली। राणा ने कहा किसकी औकात है? राणा कहा किसी गादड़ी ने ऐसा बच्चा पैदा नहीं किया तो शेर की थापी झेल जाए। ऐसा कोई गिदड़ का बच्चा नहीं है जो थापी शेर की झेल जाए। नहीं जणी रे गादड़ी कोख असी, जो सियरी थापी झेलेली, नहीं बण्यो रे बादली रो टुकड़ो, सूरज ने ओटा ले ले ली। ऐसा कोई टुकड़ा नहीं है बादल का जो ढकले सूरज को। नहीं जणी रे गादड़ी कोख असी, जो सियरी थापी झेलेली, नहीं बनो रे बादली रो टुकड़ो, सूरज ने ओटा ले ले ली। ये पत्थर जब गया वापस, राणा रा आखर पड़ता ही, अब सात वाले मेरे उत्सव के लिए ये पत्थर फिर गया। राणा रा आखर पड़ता ही, पीथल री छाती दूनी ही। अब अपने घर को महसूस करें, मां को, पिता को, बूढ़े दादा को, रिजल्ट आएगा उस दिन। वो मार्कशीट पत्थर है उस राणा का तुम्हारे लिए। राणा रा आखर पड़ता ही, पीथल री छाती दूनी ही, हिंदवाणी सूरज चमको हो, अकबर री दुनिया सुनी, हरे घास री रोटी जद बन बिलावड़ो ले भाग्यो, नानो सो अमरो चीख पड़्यो, राणा रो सोयो दुख जाग्यो, हरे घास री रोटी। दोस्तों, अपने पिता की आंखों में पानी मत ले आना, बस इतना ही कहना मुझे। आज उस राणा की जयंती है। कई दिनों से प्रेशर था कि बात की जाए। मैंने मेरे दिल के सारे जज्बात आपके साथ शेयर किए हैं। मेरा कोई बेटा कमजोर नहीं है।